नमस्कार, Lead India News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। आज़ादी के नाम पर धार्मिक आस्थाओं और पात्रों के साथ खिलवाड़ करना बहुत आम बात है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर यह काम सबसे ज़्यादा फिल्म इंडस्ट्री में होता है। अब ओटीटी की नई दुनिया तो इससे चार कदम आगे निकल गई है। बहुत विवाद रहे हैं जिसमें धार्मिक आस्थाओं को अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ कर फिल्माया जाता रहा है। फिल्म तांडव का विवाद अभी बीता नहीं था कि ओटीटी पर एक और फिल्म आ गई है। फिल्म का नाम पहले Rawan लीला था, लेकिन बाद में इसे बदलकर भवई कर दिया गया। फिल्म में Rawan और सीता का चरित्र निभाने वाले किरदारों को फिल्म की कहानी में प्यार हो जाता है। इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन राम और Rawan के संवाद के नाम पर काफ़ी खिलवाड़ किया गया। जैसे Rawan कहता है कि तुमने मेरी बहन का अनादर किया, फिर भी तुम्हारी जय जयकार होती है। इस पर फिल्म में राम उत्तर देते हैं, क्योंकि मैं भगवान हूँ। जबकि क्या आप राम का आदर केवल इसलिए करते हैं कि वो भगवान हैं, या इसलिए कि अपने गुणों के कारण वो भगवान बने? फिल्म में जब Rawan मंच पर जाने वाला होता है, तब एक किरदार उसकी हंसी उड़ाते हुए कहता है कि अब Rawan मंच पर लोटा लेकर जाएगा और कहेगा संडास। ये लेवल है आस्थाओं के साथ खिलवाड़ करने का। इस तरह से लोग कभी भगवान शिव, कभी सीता, कभी काली देवी का अनादर करते रहे हैं। फिल्म में Rawan के चरित्र को ग्लोरीफाई किया गया है, इसमें भी कोई बुराई नजर नहीं आती। लेकिन Rawan का किरदार निभाने वाले एक्टर प्रतीक गांधी कहते हैं कि किसी की भावनाओं को चोट पहुंचाने का इस फिल्म का कोई इरादा नहीं था, इसीलिए इस फिल्म का नाम भी बदला गया। कहानी तो वैसी की वैसे ही है। फिर भी प्रश्न उठता है इस तरह की फिल्में जब आप देखते हैं कि आखिर धार्मिक आस्थाओं से जुड़े पात्रों के साथ छेड़छाड़ करना क्या ज़रूरी है? आज राजा हरिश्चंद्र जैसी फिल्में क्यों नहीं बनाई जाती? क्योंकि कोई भी सच को अपनाना नहीं चाहता। धार्मिक चरित्रों के माध्यम से विवाद क्रिएट करके सस्ती कमाई करना सब चाहते हैं। इस तरह की फिल्मों को देखने से पहले आप सभी को एक बार मंथन ज़रूर करना चाहिए।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।